नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप लोग देखना शुरू कर चुके हैं स्पोर्ट्स चौक। आमतौर पर हम लोग देखते हैं कि जो मैच जीतने वाली टीम होती है उसी का कोई ना कोई खिलाड़ी जो है प्लेयर ऑफ the match का अवार्ड ले जाता है, क्योंकि जाहिर तौर पे है कि जो टीम जीतेगी और उसके खिलाड़ी तो बढ़िया प्रदर्शन करेंगे ही, जब बढ़िया प्रदर्शन करेंगे तो जाकर टीम जीतेगी। लेकिन आईपीएल दो हज़ार बाईस में सनराइजर्स हैदराबाद और गुजरात के मैच में कुछ अलग देखने को मिला है। Rashid khan आखिरी ओवर में बाईस रन की जरूरत थी और गेंदबाजी कर रहे थे मार्को यंसन, जो कि सनराइजर्स हैदराबाद के लिए खेलते हैं, और आखिरी ओवर में जो है तीन छक्के मारे Rashid khan ने और एक छक्का राहुल तेवतिया ने, और राहुल तेवतिया ने एक सिंगल लिया। टोटल पच्चीस रन जो है उस फाइनल ओवर से आए। सनराइजर्स हैदराबाद को हार का सामना करना पड़ा। पांच विकेट से Gujarat Titans ने हैदराबाद को हराया। और सलीके से अगर आप आंकड़े देखें तो ग्यारह गेंदों में इकतीस रन की पारी Rashid khan ने खेली, नाबाद लौटे, चार छक्के मारे। और रिद्धिमान साहा ने अड़तीस गेंदों पर अड़सठ रन की पारी खेली, ग्यारह चौका और एक छक्का लगाया। एक सौ उन्यासी का जो है इनका स्ट्राइक रेट रहा, जबकि राहुल तेवतिया ने एक सौ इक्यानवे के स्ट्राइक रेट से इक्कीस गेंदों पर चालीस रन की पारी खेली। आंकड़े तो बहुत खूबसूरत और सबको लग रहा था कि या तो रिद्धिमान साहा या फिर राहुल तेवतिया या फिर Rashid khan ही प्लेयर ऑफ the match का अवार्ड लेकर जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। प्लेयर ऑफ the match का अवार्ड पता है आपको कौन लेकर गए? Umran Malik, सनराइजर्स हैदराबाद के तेज गेंदबाज। अब पूछिए क्यों? क्योंकि इन्होंने चार ओवर में पच्चीस रन देकर पांच विकेट अपने नाम किए और जिस तरीके से, जिस धारदार उन्होंने गेंदबाजी की, भाई मजा आ गया, मतलब सभी को मजा आया। और पांच विकेट लेना आईपीएल में बहुत बड़ी बात हो जाती है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में बड़ी बात हो जाती है और बेहतर इकोनॉमी रेट के साथ। तो मैच रेफरी ने डिसाइड किया कि भाई हमारे जो आज के जो सबसे बेहतरीन खिलाड़ी हैं वो Umran Malik ही है, और Umran Malik को इसी वजह से प्लेयर ऑफ the match का अवार्ड मिला, क्योंकि उन्होंने चार ओवर में पच्चीस रन देकर पांच विकेट अपने नाम किए। वैसे आपको क्या लगता है, राशिद को मिलना चाहिए था या राहुल तेवतिया को, या सच में Umran Malik को ही मिलना चाहिए था प्लेयर ऑफ the match का अवार्ड? आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को फॉलो करना, सब्सक्राइब करना, शेयर जो भी करना हो कर ही दीजिएगा। धन्यवाद।